हेलो फ्रेंड्स, चीला तो हम लोग अक्सर घर में बनाते हैं और बहुत टेस्टी बनते भी हैं। तो आज मैं आपको चावल के आटे के चीले की ही रेसिपी लेकर आई हूँ, लेकिन कुछ डिफरेंट तरीके से। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। चावल के आटे का आज हम चीला बना रहे हैं, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे 3 कप चावल का आटा लिया है। जो हम नॉर्मल खाने वाला कप यूज़ करते हैं, मैंने उसी चावल का आटा लिया है। अब हम डालेंगे उसी कप से 1 कप गेहूं का आटा। थोड़ा सा गेहूं का आटा मिक्स करने से जब हम चीला बनाते हैं तो बहुत ही अच्छा बाइंडिंग एजेंट का काम करता है। तो थोड़ा सा गेहूं का आटा इसमें मिक्स कर दें और ये हेल्दी भी रहता है। इसके अलावा मैंने कुछ और भी इंग्रेडिएंट्स लिए हैं, जैसे कि 2 मीडियम साइज के प्याज, 1 मीडियम साइज का टमाटर, 1 मीडियम साइज का ग्रीन चिली और 5 से 6 लहसुन की कली। प्याज और टमाटर को मैंने रफली स्लाइसेस में कट कर लिया है। अब इन सारी सब्जियों का हमें पेस्ट बनाना है। तो मैंने इन सारे इंग्रेडिएंट्स का पेस्ट बना लिया है। पेस्ट आप थोड़ा दरदरा भी रख सकते हैं, लेकिन पानी डालकर इसका पेस्ट ना बनाएं। अब इन सारे पेस्ट को हम इसमें मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें डालेंगे 1 छोटा चम्मच स्वाद अनुसार नमक। नमक आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। साथ में इसमें कुछ हल्के फुल्के मसाले भी ऐड करेंगे। सबसे पहले 1 छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर हम अच्छे कलर के लिए डालते हैं। 2 छोटे चम्मच गोलकी पाउडर। थोड़ा सा स्पाइसी बनाने के लिए मैं इसमें गोलकी पाउडर ज़्यादा डाल रही हूँ। 1 छोटा चम्मच भुना हुआ ज़ीरा का पाउडर, इससे भी काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है चीले में। साथ में मैं यहाँ पे थोड़ा सा यूनिक करते हुए इसमें डाल रही हूँ सांभर मसाला। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको सांभर मसाले का टेस्ट अच्छा नहीं लगता है तो आप इसे पूरी तरह से स्किप कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको इसका टेस्ट पसंद है तो आप इसे चीले में डालकर बनाएं, बहुत ही अच्छा बनता है। साथ में फ्लेवर के लिए इसमें हम ऐड करेंगे चॉप किया हुआ धनिया का पत्ता। अब सारे इंग्रेडिएंट्स को मैंने डाल दिया है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर आपको अजवाइन और चिरौंजी का फ्लेवर अच्छा लगता है तो आप इसमें वो डाल सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी देकर इसका एक बैटर तैयार करेंगे। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, फिर इसे मिक्स करेंगे। सूखा चावल का आटा बहुत ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब करता है, तो इसमें पानी थोड़ा ज़्यादा लगेगा। तो मैंने इस तरीके से एक बार इसे मिक्स करने के बाद फिर से पानी डाल के मिक्स किया है। हमें इसका पतला बैटर चाहिए, जैसा हम जनरली चीला बनाने के लिए रखते हैं। देख रहे हैं आप, मैं पानी डाल रही हूँ और ये जो जितना भी मिक्सचर है वो तुरंत पानी को एब्जॉर्ब कर ले रहा है। तो मैंने इसमें लगभग 3 ग्लास पानी डाल दिया है। अब पानी डालने के बाद फाइनली हम इस तरीके का हैंड मिक्स कर लेंगे और इसे इससे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्ब्स ना रहे। बस जो ये बैटर है उसमें कोई भी लम्ब्स या फिर गुलठियाँ नहीं होनी चाहिए, नहीं तो चीला अच्छा नहीं बनेगा। इसलिए हम लास्ट में इसे हैंड विस्किंग से पूरी अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। ये देखिए चीले की कंसिस्टेंसी।
मुझे थोड़ा सा ये हार्ड लग रहा है तो इसमें मैं थोड़ा सा और पानी ऐड कर रही हूँ। अब हमारा चीले का जो बैटर है वो एकदम परफेक्ट है, बहुत गाढ़ा नहीं है और बहुत ज़्यादा एकदम पानी की तरह भी पतला नहीं है, परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। आपको बिल्कुल ऐसे ही कंसिस्टेंसी रखनी है कि जब आप तवे पर चीले को बनाएं तो ये आराम से आपके अकॉर्डिंग तवे पर स्प्रेड हो। चलिए अब फाइनली चीला बनाना शुरू करते हैं। तो लोग अक्सर चीले को नॉन स्टिक पैन में बनाते हैं क्योंकि उसमें चीला जो है वो चिपकता नहीं है, लेकिन आज मैं आपको लोहे के तवे पे बनाकर दिखाती हूँ। तो मैंने यहाँ पे हाई फ्लेम करके लोहे का तवा चढ़ा दिया है। लोहे को तवा को हमें परफेक्ट सही तरीके से गर्म करना होता है, तब इसमें एक भी चीला आपका चिपकेगा नहीं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हाई फ्लेम पे 1 मिनट के लिए पहले तवे को गर्म कर लेंगे। तो तवा यहाँ पे गर्म हो गया है, तब हम फ्लेम को यहाँ पे मीडियम करेंगे और इसमें डालेंगे 1 चम्मच रिफाइंड ऑयल। आप चीला चाहो तो रिफाइंड ऑयल, घी या फिर मस्टर्ड ऑयल में भी बना सकते हैं। मीडियम फ्लेम पे तेल डालने के बाद अब हम इसे तब तक गर्म करेंगे जब तक कि तेल में से धुआं ना निकलने लगे। इस तरीके से अगर आप तवे को गर्म करते हैं तो आपका लोहे के तवा में भी जो चीला है वो बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। लो फ्लेम करके अब इसमें डालेंगे एक कलछी, इस तरीके के कलछी ले लें, इससे आप बैटर को डालें। तो एक कलछी बैटर को मैंने इसमें डाल दिया है। अब हम इस कलछी के पिछले हिस्से से इसे इस तरीके से फैलाएंगे। देखिए बैटर की कंसिस्टेंसी जो है वो बिल्कुल ऐसी ही होनी चाहिए कि आप जब बैटर डालें तो अपने अकॉर्डिंग इसे आराम से बड़ा छोटा फैला लें, ये जमे ना और आराम से ये फैल भी जाए। तो मैंने इसे पतला सा फैला लिया है, बहुत अच्छे तरीके से देखिए ये फैल चुका है। अब एक तरफ से हम इसे अच्छे से सिकने देंगे। फ्लेम को मैंने यहाँ पे बैटर को फैलाने के बाद मीडियम कर दिया है। चारों तरफ से इसमें हम तेल डाल देंगे ताकि निचले हिस्से में भी तेल अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। अब हमें इसे तब तक एक तरफ से सेकना है जब तक कि ये जो ऊपरी लेयर है ये हल्का सा ड्राई ना हो जाए। तुरंत नहीं पलटेंगे, नहीं तो ये टूट जाएगा और पलटी भी नहीं होगी। तो एक तरफ से इसे मीडियम फ्लेम पे अच्छे से हम लगने देंगे। तो 1 से 2 मिनट के बाद आप देखिएगा कि ऊपरी जो हिस्सा है इसका हल्का हल्का ड्राई होने लगा है। तब हम पतले छोलनी की सहायता से चारों तरफ से कॉर्नर को स्क्रैच करेंगे। ये देखिए कितनी आसानी से ये कॉर्नर को छोड़ दिया। तो है ना बहुत ही आसान लोहे के तवे में बनाना। अब ऊपरी हिस्से में भी हम तेल को लगाकर अच्छे से मिला देंगे।
अगर आप बच्चों को टिफ़िन में दे रहे हैं ये चीला तो आप घी में बना दें और भी टेस्टी और हेल्दी बनेगा। देखिए मैंने इसे पलट दिया है, कितना अच्छा प्यारा कलर आया है इसमें और काफ़ी अच्छे से ये पलट भी गया है, ज़रा सा भी टूटा फूटा नहीं है। तो आप जब भी डरते हैं लोहे के तवे में चीले को बनाना तो इस तरह से आप बनाइए, बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। बस परफेक्टली उसे गर्म कर लीजिए। तो मीडियम फ्लेम पे हम दोनों तरफ से अलट पलट करके अच्छा गोल्डन क्रिस्प होने तक चीले को कुक करेंगे। चीला जितना क्रिस्पी रहता है खाने में उतना ही टेस्टी लगता है और गर्मा गर्म आप इसे सर्व करें तो और भी अच्छी लगता है खाने में। बहुत ही नॉर्मल नाश्ता है, आराम से आप सुबह के ब्रेकफास्ट में या फिर शाम के समय चाय के साथ नाश्ते में बना सकते हैं, इजली बन जाता है। और आज जो मैंने प्याज टमाटर सभी की पेस्ट बनाकर इसमें डाली है, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर निकल के आता है। जब आप एक बार इस तरीके से पेस्ट करके डालें अलग लगेगा आपको टेस्ट। बार बार तो आप चॉप करके या फिर स्लाइस करके सब्जियों को डालते ही हैं, लेकिन एक बार इस तरीके से भी डाल कर देखिए, बहुत ही अलग टेस्ट आएगा। तो यहाँ पे बातें करते करते पहला चीला हमारा बनके तैयार हो गया है। एक चीले को बनने में 4 मिनट तो ज़रूर लगते हैं। अब हम इसे निकाल लेंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। देखिए एकदम परफेक्टली कलर, शेप, साइज़ सब कुछ आया है चीले का। अब हम इसी तरीके से बारी बारी से चीला बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये हमारा दूसरा वाला चीला भी बनके तैयार है। तो अगर आप सब्ज़ी रोटी खाते खाते बोर हो गए हैं और चाहते हैं कुछ नए तरीके का ब्रेकफास्ट, तो इस तरीके से एक बार चीले की रेसिपी को ट्राई करके देखें, बहुत ही अच्छा बनेगा और कुछ नया तरीका और नया टेस्ट भी आपको देगा। आप इसे बादाम की चटनी के साथ सर्व करें या फिर आप इसे टोमेटो केचप या गर्मा गर्म अदरक वाली चाय के साथ सर्व कर सकते हैं। मैं आपको एक दिखा देती हूँ उठाकर। ये देखिए कितना सॉफ्ट और मुलायम बना है। कई बार ये चीला बनाने समय वो चिमड़े हो जाते हैं, खासकर जब चावल के आटे के आप बनाते हैं। लेकिन ये देखिए बहुत ही अच्छा बन के तैयार हुआ, क्रिस्प भी है और साथ में चिमड़ा भी नहीं है कि आपको तोड़ने में और खाने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। तो आप इसे चटनी के साथ सर्व करें या फिर जो भी सॉसेस के साथ आप पसंद करते खाना खा सकते हैं। I hope आपको मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मैं आपके साथ मिलती हूँ एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।